27 सरवरी पाकिस्तान फिजाया और पाकिस्तान के लिए कैसे तारीखी बना इसी मुकमल मनसूबाबंदी और तारीख सास फैसलों की आगाही के लिए हम दावत देते हैं डेपिटी चीफ और एर स्टाफ और अपरेशन्स एर मार्शल हसीव पराचा सहब को पूरी कौम जानना चाहती है कि जो ओपरेशन सुर्फ रिटॉर्ट है इसकी प्लानि किस तरीके से की गई और किस अंदास में की गई क्योंकि इंडिया बार-बार कह रहा था कि इंडिया ने 26 वेवरी को पाकिसान को सिर्प्राइज दिया अगर इंडिया ने हमें इसका इतना मौत और जबाब इतनी जल्दी मुम्किन कैसे हुआ है शुक्रिया बिस्मिल्लाहिरामान रहीम इस सवाल को एड्रेस करने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर जरूर दूँगा मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं यहां पे उस ग्रूप ऑफ एर स्टाफ को जो एज टी रहीम इस सारे डिसीजिजन में इस साले मरहले में जिसमें हमने यह जवाब त्यार किया दुश्मिन के लिए पूरी तरह शामिल थे और एर स्टाफ के हर मैंबर ने अपना पूरा किरदार अदा किया है और यह सारा क्रेट चीफ आपध देयर स्टाफ की किया जो हमारे स्ट को जाता है जो आपने सर्प्राइज की बात की दोहजार अठारा के आखिर में कुछ ऐसे इवेंट से जिससे साफ पता चल रहा था के हिंदुस्तानी क्यादत पुलिटिकल क्यादत अपने एलेक्टोरल अबजेक्टिव के लिए एर पार को हमेशा पुलिटिकल अबजेक्टि के लिए कुछ ना कुछ जरूर करेंगी जब अलवावा इंसिडेंट हुआ 14 फैबरी को उसके बाद और ज्यादा क्लियर हो गया उनकी मिलिटरी स्टेटमेंट्स और उनकी पुलिटिकल स्टेटमेंट्स है कि वो कुछ ना कुछ करेंगे हमने मैने जैसे का कि 2018 के आखिर से मनसुबबंदी कर ली थी कि हम क्या करेंगे उनके बदले में इट वस नेवर असर्प्राइज लीडिंग अप टू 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 जवाबरी हमने डिपलोमेटिकली मिलिटरिली और अपनी पॉस्ट्रिंग से उनको यह मैसिज किया था कि अगर अगर वो कुछ करेंगे तो हम उनको एक मून तोड जवाब देंगे हमने हर तरह से मैसिजिंग भेजी थी हमारी डिपलोमेटिक कोर यहां पे है इसी डिपलोमेटिक कोर के कुछ नुमाइंदे को इतरी हुए हमने मैसिज किया था कि पाकिस्तान एर फोर्स कभी भी चुप क करके नहीं बैठेगी और इस बात का जवाब जरूर देगी जब 26 परवी की रात को तीन बजे हमें ये जहाज नजर आए ये एक जगा पर नहीं थे ये चार जगा पर आए थे ये नीचे सरक्री के अरिया में आए थे ये रहीम यारखान के अरिया में आए थे ये फाजिल का सेक्टर में आए थे और उपर इनके 20 जहाज जिसमें 12 मिराज 2000 और 8 130 थे ये उपर कश्मीर के अरिया में आए थे उन बारा जहाजों में से सिर्फ चार जहाज फेक के अपने वेपन्स चले गए आठ जहाज जो के लोड़िड थे अपने वेपन्स के साथ वो अपने वेपन्स कोई बाम पाकिस्तान में नहीं गिरा सका इन्होंने क्लेम किया है कि इनके पांच बाम गिरे हैं कहीं वो इंडिया में तो नहीं किरा, इसका हमें नहीं पता अगर ये सर्प्राइज होता, को हम लोगों को ढून रहे होते लेकिन पंद्रा मिनट के अंदर, एवरिवन वस इन दे कॉक्ट इतनी देर में हमें पता चला, कि कुछ द्राखत और कुछ कवे शायद हमारे तबाह हुएं इतनी देर में एक मीटिंग कॉल की गई कि एसेस्मेंट करें, क्यूंकि हमें पता चल गया था कि डामेज कुछ नहीं है हमें जो डिरेक्शन दी गई पॉलिटिकल लीडर्शिप की तरफ से, वो ये थी, कि हमें एक रिस्पॉंसिबल मुल्क है इस रिस्पॉंसिबल मुल्क का ये फर्ज बनता है, कि तकरीवन धाई बिलियन के अबादी जो इस एरिया की है, उसको जंग के आग में ना धुके ले नॉट तो रिस्पॉंड वस नॉट अप्शन, तो रिस्पॉंड वस अ कमपल्शन, ये कमपल्शन थी हमारे उबर के हम दे जवाब देना है, सिर्फ किस तरीके का जवाब देना है, सिर्फ उसकी डिटेल्स को हम दे डिसकॉस किया, और हमें कहा गया कि आप अपने किया जाए हमने उसकी प्लैनिंग की सारा देन 26 का इंडियन एफ़ोर्स हमारा इंतजार करती रही सारी रात 26 की इंडियन एफ़ोर्स हमारा इंतजार करती रही हमने अपना चॉइस का टाइम चूज किया इंडियन एफ़ोर्स को बहुत हजीमत का सामना था सबाए उनके अपन प्रिटा स्पीक्स ऑफ अन प्रोफेशनल एर फोर्स जब हमें कहा गया कि आप टार्गेट से दूर बाउम फेकें हमने भी यह सोचा कि क्या दुनिया ये तो नहीं कहीगी कि हम अन प्रोफेशनल एर फोर्स हैं उसके लिए हमने पूरी प्लाइनिंग की हमने अपने हथ्यार चुने कि जिससे हमारे पास पूरी तस्वीर आई उस बाउम की पूरी जहां तक उसको गाइड किया गया और जहां पे उसको इमपेक्ट किया गया उसकी पूरी तस्वीर हमारे पास आई ताकि ये तारीख में एक हकीकत रहे दुनिया को पताओ कि पाकिस्तान एर फोर्स इ ये पहले हमने नहीं दिखाया कभी लेकिन आज ये जरूरी है कि ये प्रूफ दिखाया जाए ताके दुनिया को ये समझो कि हम अपने हदफ को अच्छी तरह निशाना बना सकते हैं जो इंडियन एनलिस्ट हैं अगर ये वो बात सुनें वो अपने हर टॉक शो में ये कहते है कि पाकिसानी एर फोर्स आई थी और उनके टार्गेट्स मिस हुए या उनकी एर फोर्स ने हमें टार्गेट मिस करने पे मजबूर किया आज की ये वीडियो उन सब को बता देगी कि भी फुली केपेबल ऑफ हिटिंग आर टार्गेट्स बट जो पोलिटिकल डिरेक्शन थ और जो सैनिती थी जो इस रिजन की स्टेबिलिटी के लिए सैनिती थी अई तैट वस रीजन वी इंटेंशली डिट नो दिस्ट्रोई टार्गेट्स इंडियों पाकिस्तान जब हमें पता चला कि चार बॉंब्स का इंपेक्ट हमें नजर आया है पांच वां इंडिया क्ले हमने चार टार्गेट लिया और उस पे छे बॉंब गिराए हर पालिट को पता था कि उसे किस जगह पे बॉंब गिराना है आप देख सकते हैं इस पे हमारे जो चार टार्गेट थे देवर टू ब्रिगेड हैड़कौर्टर इन पूँच एंड राजोरी सेक्टर पी ओएल डम और फावर्ट सपोर्ट डेपो था एक नुशेरा सेक्टर में जो इस जगह पे आपको स्कुर्स में नजर आ रहे हैं इसको जब हम तबदील करते हैं गूगल अर्थ के मैप के उपर एन्यवन वो हैज एन इंटरनेट वो एक्जेक्ली यह चीज़ देख सकते हैं कि यह इंडियन टार्गेट इस जगह पे आप नजर आएंगे मैं फोकस करूंगा दोशेरा सेक्टर के दारिया फर्वर्ट सपोर्ट डेपो के उपर जिसको हमारे पालेट से निशाना बनाया आपको यह डेपो की डीटेल नजर आएंगे इसके अंदर मंगला डेम भी आपको लेफ साइट पे नजर आया आप देखिए यह वो फोर्वर्ट सपोर्ट डेपो है जिसके एमिनिशन है जो इस्तेमाल होता है पाकिस्तान के खिलाफ इंडिया में एक और सवाल भी उड़ता है कि हमने कोई एक्शन किया जो कि हमारे सिविलियंस के खिलाफ किया था हमने उनके military targets को engage किये हमने military targets इसलिए engage किये कि ये Indian military थी जिन्होंने पाकिस्तान की sovereignty को challenge किया था ये fully legitimate targets थे हमारे लिए इसलिए हमने इनको निशाना बनाया ये वो जगह थी जो के हमारा हदफ होना था हमने अपने pilot को का कि वो इस हदफ से इस हदफ की पूरी तस्वीर बनाए अच्छी तरह से तस्वीर बनाए उपर से complete जिससे उसका control जाहर होता है और उसके बाद वो इस जगह पे impact करें थोड़ा से left side बे ताकि इस जगह पे कोई नुकसान ना हो इसको अब हम compare करेंगे जो actual weapon की वीडियो है उसके साथ आप देख सकते हैं यह target imagery है यह तस्वीर actual weapon की तस्वीर है और आप इन दोनों को आपस में मिला सकते हैं अब इस जगह पाड़ी के अदर ना है और आप इस जगह पे और वहाँ पे इंपक्ट के वाक्तिया वीडियो खताम हो जाएगी यह वीडियो हमने थोड़ी slow की है ताकि आपको नज़र आ सके और आगे मैं आपको normal speed पे वो वीडियो दिखाँ हूँ और इस इस जी इंपक्ट अंदी नारिया फावर सपोर्ट डेपो यह वो तस्वीर थी जो पाइलिट को जहाज के अंदर नज़र आ रही थी और इसी speed से नज़र आ रही थी और यह हमारे सबूत अन एनलिस्ट और उस narrative की जरूर तरदीद करेंगे कि पाकिसान Air Force ने मिस किये हैं अपने target हमने अपने political objective के हिसाब से अपने target अचीव की सर यहीं पे एक सवाल आता है कि वहाँ पे propaganda किया गया कि जो उनका तयारा गिराया गया है वो हमारे एक F-16 ने गिराया तो सर यह बताईएगा कि यह F-16 था, J-F-17 था, मिराज था, यह क्या था अच्छा तो नहीं लगता लेकिन किसी को जर्द पड़े वो मेरे बाएं हाथ से पड़े या दाएं हाथ से उससे क्या फर्क बढ़ता है वो कहते हैं हम चुप थे, हम चुप थे के बरबाद ना हो जाए गुल्शन का सकूँ नादा ये समझ बैठे के हम में कुवत दिललकार नहीं है एक और जूट जून का था उन्होंने पाकिस्तान का इक जहाज अभी नंदन ने गिराया जिसके लिए उसको शायद तमगा दिया या शायद किसी और चीज़ के लिए दिया मुझे नहीं पता लेकिन अगर उन्होंने जहाज गिराने पे दिया तो आज मैं आपको सच बता दूँ उसकी कहानी कि अभी नंदन के जहाज का रेकिज है जो आपको नजर आ रहा है उसकी टेल नमबर नजर आ दिया आपको जब हमने इस जहाज के रेकिज की असल जगह पे तस्वीर ली तो आपको नजर आ रहा है इसके उपर बाकी सारे मीजाइल साइडों पे पड़े हुए थे आप अगर देख सकें यहाँ पे भी पड़े हुएات यहाँ पे भी पड़े हुए इर्थ गर्थ बिखरे हुए थे एक मीजाइल जहाज के साथ था जो उसके साथ जल गया इस मिजायल को जब हम देखते हैं क्लोज अप से तो ये उसका टेल सेक्शन है जब तक ये लाँचर से ना निकले तो ये मिजायल फायर नहीं होता ये वो मिजायल है और इसका ये टेल सेक्शन आप देख सकते हैं Jest लौन्चर के साथ लगा हुआ हैं चार मिजाहिश थे इस जहाज की उपर, दो इस तरह के थे जिन को R-73 का जाता है और दो R-77 मिजाहिश थे. ये एक जहाज से टूटके गिर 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 ये वो चारों मिजाइल हैं जो हमारे पास हैं ये चारों मिजाइल इस वक्त हमने अपने पास रखे हुए हैं कोई इंडिपेंट इनलिस्ट इसको आकर देखना चाहे तो ये अविलिबल विद अस we should rest that narrative now कि आपर नदनने कोई मिजाइल फाइन किया था Sir, एक आप से सवाल पूछना चाहूँगी इस पूरे ओपरेशन में जहां हम आपके होसले देखते हैं पूरी कौम का होसला, पूरी कौम पाक फिजाय के साथ करती है पूरी कौम की दुआएं हमारे पाक फिजाय के जवानों के साथ थी इस पूरे आपरिशन में आपकी कोई ऐसी खाहिश जो अधूरी रह गई हो खाहिश जरूर थी एर स्टाफ की भी हमने हमेशा इसी किसम के मार्के के लिए त्यारी की थी हमेशा जब हम इनकी उम्रों के होते थे जवान होते थे अफसोस ये था कि हम कॉक्पिट में नहीं थे पर हम डेस्क के उपर थे ये खुआश थी होते थेंक यू हवातीनों हजराद आप सब की भरबूर तालियों में हम चाहेंगे कि एक दफ़ा शुक्रिया अदा करें DCS Operations का कि भूर शुक्रिया ये माशल हजी पराचा साथ आज हमें ये मौका देने का कि हम आज पूरी दुनिया के सामने सर्फखर से बुलंद करके कह सकते हैं कि हमारे पास हमारे दिफा के लिए हमारी निगेबानी के लिए पाक फिजाया मौजूद है 27 फरवरी का सूरज जहां काम्याबी की नवीद लेकर तलू हुआ वही रेडार्स कोप पर मौजूद कंट्रोलर्स ने शाहीनों की आंके बनकर दुश्मन पर कारी जर्ब लगाई इस रूदाद को सनाने के लिए दावत देना चाहूंगा सितारे बसालत पाने वाले ग्रुप कैप्टन राना इल्यास को सर आप एर डिफेंस कंट्रोलर हैं 27 वेवरी को जब इंदिया इतनी बोखलाहट का शिकार हो गया था कि उसने अपना यह तैयारा मार गे रहा था तो याब अपनी निकाहों से सब कुछ होता हुआ देख रहे थे कुछ उन लमहात का भी जिकर कीजेगा जी बिलकुल हम वो लमहात देख भी रहे थे अपने रडार स्कोप पे और इंज्वाई भी कर रहे थे इंडियन एर फोर्स में उस वक जो पैनिक और जो फॉग अफ वार थी आर एक्शन विच वोस सो स्विफ्ट और विच वोस सो कॉम्प्रिहेंसिव और इसी बोकलाहट में जो उनका अपना हेलिकॉप्टर आ रहा था उसे पाकिसान एर फोर्स का जहास समझ के उन्होंने अपने ही सर्फिस टू एर मिजाईल से उस हेलिकॉप्टर को सिरिनगर के करीब तबाह कर दिया खुदा की किसम अगर डिसिप्लिन टूल्स ऑफ इंगेजमेंट और प्रोफेशनलिजम हमें ना पढ़ाया होता हमें ना सिखाया होता उस दिन दो क्लियरेंसिज गई और दो जहास शूट हुए अगर हमें अजाज़त बिलती तो ना क्लियरेंसिज जाती और रिज़र्ड इंशालला ना जहादू कर दो और जो उस केंट्रोलर ने अपने फॉर्मेशन मेंबर को लूज करने के बाद एवार्ड लिया उस पर मैं सिर्फ इतना कहूंगा ए तायरे लाहूती उस रिस्क से मौत अच्छी जिस रिस्क से आती हो परवाज में गोता ही खवादीन हुजरात ग्रुप कैप्टन राना इलियास साथ ना आपको बताता चलूं कि इन जानिसारों ने दुश्मन के महफूज असकरी ठिकानों को अपने निशाने पर रखा वलवला अंगेज वाके की तफसीलात बताने के लिए हम स्टेज पर दावत देंगे तमगा जुरत हासिल करने वाले ग्रुप कैप्टन वहीम खान को वहीम भाई मैं आपसे जाना चाहूंगा पूरी कौम आपसे जाना चाहेगी कि जब आपको अटैक का ओर्डर मिला और जब तक आप दुश्मन पर हमला आवर नहीं हुए उस दरम्यानी टाइम में आपके जहन में क्या चल रहा था आपके क्या एसासाथ थे क्या ज़स्बात थे सबसे पहले मैं अल्ला का शुकर अदा करता हूँ और अपनी लीडर्शिप का शुकर अदा करता हूँ कि उन्होंने मुझे और मेरे स्कौर्डन को इस मुकद्दस काम के लिए मुन्तखिब किया हमने मिशन की ब्रीफिंग की और इन डेप्थ अनेलिसिस किया जब प्लैनिंग हो गई अब एक आखरी चीज रहती थी और वो थी कि हम अल्ला से मदद मांगे हमारी पूरी टीम जो स्कौर्डन वाले थे सब इकटे हो गए हमने सुलात हाज़त पड़ी और लो से मदद मांगी कि कि आ ल्ला हमें अबने दुश्मन की ओपर गल्वा नसीब हर्मा और खिर आप लोगों ने 27 तारीफ को देगा कि किस तरह हमने दुश्मन के ओपर हमला किया ना सिर्फ हमला किया कि अल्ला ताला ने हमें उसके बदले दो ट्रॉफियां भी हमें नसीब फर्माई SEO 30 और MIG 21 की शकल में फाहिम साथ हमने सबने वो फुटेज अभी देखी ये आपके सामने बराहरास थी और यकीनन जब दुश्मन का इतना एहम हदफ आपके सामने हो जोश और वलवला अपनी पीक पर हो तो कभी आपके जहन से ही गुजरा कि उसी असल ठिकाने पे जिसका सबसे बड़ा इंपक्ट हो सकता है सबसे बड़ा नुकसान हो सकता है दुश्मन को उसी पे कौन कौन मुजूद है दिल तो बड़ा किया कि इनको एक ही दफ़ा निशाना बनाएं और इनको निस्तुनाबूद करें लेकिन हमारी ट्रेनिंग ऐसी हुई है कि हमने ओर्डर्स को फॉलो करना है और मैं ये अपने दुश्मनों को बता देना चाहता हूँ आप्टन फ़हीं खान के लिए बहुत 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 शुक्तिया फ़हीं भाई आपका थैंक्यू सो माच याव मेड़ा सौल फ्राउट खवतिनों हजरात लफ्स हकीकत भी है और हिकायत भी मगर यहां पर हम तज़करा कर रहे हैं सिरफ हकीकत का जिकर कर रहे हैं उन दिलेर नौजवानों का जो अजगर खान और एमम आलम का अक्स हैं जो यूनस और भटी का इमतिजाज हैं जो रफीकी और मिनहास की मीरास कहलाते हैं खवतिनों हजरात चीते का जिगर रखने वाले उन दिलेर हवाबाजों का इस्तक्बाल जो इस अजीम कारनामे के शायाने शान ही कीजेगा आपकी भरपूर तालियों में इस्तक्बाल कीजे अभी नंदन का जहाज मार गिराकर सितारे जुरत पाने वाले विंग कमांडर नुमान अली खान और सू थर्टी जैसा जदीद तरीन तैयारा गिराकर तमगा जुरत पाने वाले स्कॉडर्डरन लीडर हसन सिद्दी की का आप नमान भाई आप से पूछना चाहूंगा पूरी कौम जानना चाहती है कि 27 फरवरी को जब आप कॉक्पिट में मौजूद थे और आपने रेडार पर दुश्मन के तैयारे देख लिए उसके बाद आपके जहन में क्या चल रहा था प्लीज बताएं 26 फरवरी की रात जिस तरह दुश्मन ने रात की तारीकी में एक बुजद दिलाना हमला किया और जिस तरह वो अपने टार्गेट मिस करके एक अफरा तफरी के आलम में भागा और उसकी फॉर्मेशन तितर बितर हुई और जिस तरह आगले ही दिन 27 फरवरी को वो अपने मुल्क के दिफाह में बुरी तरह नाकाम रहा और ये दुश्मन की फजाया की कर्दगी पे एक सवालिया निशान है और रहती दुनिया तक ये सवालिया निशान काइम रहेगा 26 फरवरी को जो उनकी प्लैनिंग थी और 27 फरवरी को जो हमने किया उसमें बड़ा फर्क था वो आये रात के अधरे में अपने टार्गेट मिस किये और अफरा तफरी की आलम में भाग गए उसके जवाब में हमने क्या किया हम गए हमने उनके जो हमारे इंटन्डे टार्गेट्स थे उनको तबाह किया और उसके बाद हम वाँ खड़े हो गए तो चैलें डिर अफरेंस कि सी वी अर हेर ज़स कम और सी वाड़ पाकिस्तान एर फोर्स अलहम दोलिल्ह हमने उनको बताया कि पाकिस्तानी कौम और पाकिस्तान एर फोर्स क्या चीज़ है और आप यकीन करें कि उस वकत जो मेरी फार्मेशन थी और जिस तरह मेरे शाहीन मेरे साथ थे तो उस वकत हवा में मेरे जहन में अकबाल का वो शेर बुंज रहा था जपटना पलटना पलटकर जपटना लहू गर्म रखने का है एक बहाना तो जो मेरे शाहीन थे जपट रहे थे और पलट पलट कर जपट रहे थे बट वो जो रूल्स थे वो हमें रिस्टिक्ट कर रहे थे कि हमने इनको कब मारना है तो जैसे ही उनकी एक फॉर्मेशन ने LOC को हमारी तरफ क्रॉस किया तो आप यकीन करें कि उस जहाज के LOC क्रॉस करने में और मेरा मिजाइल जहाज से निकलने में एक लम्हे की भी देर नहीं थी सभान आला हमारी दौा है कि आपके शाहीन इसी तरह जपटते रहें और जपट कर पलटते रहें सकॉन लीडर हसन सदी की तमगा जुरत माशाला हसन मैं जानना चाहूंगा कि यह जो सारी फॉर्मेशन है यह लीड करे थे नमान भाई और आप इसका हिस्सा थे तो पूरी कॉम यह जानना चाहती है कि जब आप दुश्मन पर हमला अवर हुए तो आपके क्या एसासाथ है यंग, ब्राइट, एनरजेटिक गरम खून वाले आपड़िक क्या जजबात है वाइल एंसरी वाइल एंसरी तो प्यूश्मन पर आप इसका है और एंसरी प्रेज़नी यम्मालम साफ्साफ्स एंटर्व्यू पर इस प्रवाइटिके कि यह जजबात एससाथ, एकसाथ, एकसाथ पाइलेट के उसक पीछे रहा जाते हैं जब वो महाज में एंटर होता है तो दिसेम बूर दूइन को फाइट यह एक्साइटमेंट्स सेंटिमेंट्स जाजबाद तो जब भी कोई दुश्मन मेरे मुल्क की सालमियत और मेरे कौम के वकार की तरफ देखेगा तो इसका वही हाल होगा जो उस दिन उन दो जहाजों के साथ होगा सब अची तरह देख लें हमारे मुल्क के खिलाफ जो भी आंख उठाएगा वो बहुत अची तरह देख लेकर ऐसे जवान यहां पर मौझूद है जो एर फोर्स की इंप्लाइमेंट है और जो हम मौडरन एर पार की इंप्लाइमेंट की बात करते हैं तो इस नौट अमेटर अफ चांस यह ऐसे नहीं है कि आप जहाज उठाएं और लेके चल पड़ें और जाके दुश्मन पर अटाइक करें तो दुश्मन की जो बेसे खलती थी वो यही थी कि ना ही उसको अपनी विकनेस का पता था और ना ही उसको हमारी स्टेंस का पता था तो डे डिड़े बेसिक निश्टेक बेचे चैलेंग दे रॉंग नेशन और मैं आप आज इस दीश का ज़कीन दिखता हूं कि पाकस्तान एरफोर्स नेशन का प्राइट थी आज भी है और इन इस निशाला इंशाला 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 स्कॉन लीडर हासन सुदीकी आप को इस पर बहुत से यंग्स्टर्स आई डिलाइस करते हैं माशाला इंशाला इंशाला यृर रियल हीरो मैं जानना चाहूंगा आप यंग्स्टर्स के लिए क्या कहना चाहें इस देए So the youngsters, those who are holding weapon in their hand, or flying the aircraft, or sailing the seas, यही बो लोग मही हैं जो पाकिसान की लिए खिद्मत कर रहे हैं और उसकी इफाज़त कर रहे हैं. Everyone who is doing his job to the max in any capacity is serving our nation and serving Pakistan. So keep on doing that. And for the nation, sleep tight. We are awake. SubhanAllah. Sleep tight. Pakistan Air Force is awake. Thank you very much. Scorn Leader Hasan Siddiqui, Tamgha-e-Jurat, Wing Commander Numan, Sitara-e-Jurat. Thank you very much. You are real heroes. We are proud of you. We are so happy that we can't explain it in the words. And for the people of our heroes, We are so happy that we have a living legend here. And I want to say that I am very proud of them. That you will bring in the audience. And the whole team will bring in the audience. And the whole team will bring in the audience. And then, thank you very much. And the whole team will bring in the audience. And it is a good day. And the great team will bring us all over. And everything will bring in the audience. तुम ही से ऐ मुझाहिदो जहां का सबत है तुम ही से ऐ मुझाहिदो जहां का सबत है तुमारी मशल वफा परोगे शश जहात है तुम ही से ऐ मुझाहिदो जहां का सबत है तुम ही से ऐ मुझाहिदो जहां का सबत है तुम्हारी जौं से दिल नशीर जबीने काइनात है पका की रोशनी हो तुम पना अंधेरी रात है शहीद की जो मौत है वो पौम की भयात है लहू जो है शहीद का वो पौम की जगात है तुम ही से ऐ मुझाहिदो जहां का सबत है तुम्हारी मशल वपा परोगे शश जहात है तुम ही से ऐ मुझाहिदो जहां का सबत है गुम्ही से ऐ मुझाहिदो जहां का सबत है निकाह गुलन सुखन दिल नवाज जांपुर सोज यही है रखत सफर मीरे कारवां के लिए और अब मैं दावद देना चाहूंगी हमारे मीरे कारवां पाग पिजाया के से ब्राज जनाब एर चीफ मार्शल मुझाहिद अन्वर खान साब निशान इंत्याज मिल्ट्री को कि वो आपकी भरपूर तालियों में स्टेज पर तश्रीफ लाएं और अपने ख्यालात से आज की तक्रीब को जिला बख्षें बिस्मिल्ला रहमान ररहीम इस्पेक्टेड फैमिलीज उफ शुहदास शनेक्ष, इसलनकीज, बिस्टेंजिशखनेश बत्षेंशने मेंगानी तुभ उटेजिशे लेहित सार्व चेमिल्टा फ्याला वटर वाप्टन्षा अवार्टन शुहाँ नट वार्वालाइब्स इंटति आ एंट्यों म्जाहिद 땡्प्लाग् के आमए कैंद लगे लेक नहाथिया के गड़ करिके लाद में लगाने कि और चेक्षान और रहे लगानों हैं। इंहां लुट लेकान वहाथिस हैं। काईड़यो द्वाद्वादी श्प्तों में लाद्व टमीर लगादर्स अव्ते वेले लिएाधने हैं। अगिज बैस्ट प्रिंस्पल्स. आग गरी अगरिस्ट देश्स जगसी आगा उट्टानीश बटकी तुझेश। available for the years. We are proud that Pakistan Air Force amply manifested its capacity, endurance, and superiority in 1948, 1965, and 1971 Wars as well as two decade-long operations during the war on terror. this year the aggressive once again challenged our sovereignty and peace of the region oblivious of our firm resolve spirit of our sacrifice and unparalleled resilience Alhamdulillah with a mailed and well calibrated response during operation swift retort we reestablish our deterrence against a numerically greater enemy a success that stunned the entire world committed to the core principles of operational preparedness and singularity of purpose Pakistan Air Force is focused on the mission and proved that airspace is our exclusive domain inshallah let me make it clear that we acted very responsibly during this crisis P.F. exercise restraint however if we are challenged again we may not today the legacy of these heroes is carried on by a new generation of dedicated fighter pilots that you just saw wing commander Numan Gupta bin Fahim and school leader Hassan along with them were numerous unsung heroes of Pakistan Air Force who made the entire nation proud on 27th February earlier this year these young air warriors executed their tasks with pinpoint precision all other elements of Pakistan Air Force supported them in synergy pilots engineers fighter controllers technicians logisticians administrators civilians and security staff through a prompt response across the length and the breadth of our country for the families of P.F. personnel I cannot but admire the moment when they sent their loved ones off and endured their absence today the security challenges faced by the country are grave but greater still is our resolve and our capability to face the enemy our two decades long and successful war against terrorism attributes due credit to our national stamina unity and resilience we believe in peaceful coexistence with our all neighbors and support Afghan led and Afghan owned peace process focusing on economic stability and nation building however we still have a lurking clear and a present danger on our eastern border as we stand by our Kashmiri brothers in their struggle for self-determination in this wake we also acknowledge the nations who have who view the current situation rationally and urge others for supporting indigenous freedom movement of Kashmiri people as per United Nations Charter to bring an end to the human atrocities in the Indian occupied Kashmir for Pakistan Air Force I assure you that we will maintain peace with honor and ensure sovereignty of Pakistan airspace at all costs with all instruments of air power including the battle-tested battle-hardened JV-17 pride of the nation on this occasion I would like to make a special mention of the positive role played by Pakistani media during Operation Swift Retort I felicitate the entire media fraternity of Pakistan for the role in safeguarding our national interest I congratulate Group Captain Hussaini and Mr. Alamgeer on Lifetime Achievement Awards and I as I have already promised to Mr. Alamgeer that we will bear the expenses of his medical facilities inshallah and the times to come I felicitate the brave Pakistan Air Force officers decorated with operational awards I appreciate the artists the anchor persons for adding color and all the organizers for a well-orchestrated event May Allah Subhanahu Wa Ta'ala guide our endeavors give us strength to be the enduring guardians of Pakistan free blue skies I thank you all Pakistan Air Force Zindabad Pakistan Pahindabad Mujhe Yanis Sidra Iqbal Faruk Hassan Shafat Ali and Madhya Nakhvi But Iqbal and Moan Pahind and एसी जमी और आसमा इनके सिवा जाना कहा बढ़ती रहे ये रौशनी चलता रहे ये कारवाँ दिल दिल पाकिस्ता जा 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 पाकिस्ता और आसमा एंके सिवा जाना कहा पढ़ती रहे ये रोशनी चलता रहे ये कारवा हो दिल दिल पाकिस्ता जा जा पाकिस्ता दिल दिल पाकिस्ता जा जा पाकिस्ता घर अपना तो सब को जी जाने से प्यारा लगता है हम को भी अपने हर अर्मान से त्यारा लगता है तारा लगता है दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान दिल दिल पाकिस्ता जाँ जाँ पाकिस्ता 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 दिल दि आजा आपकिस्ता आपकिस्ता